नमस्कार दोस्तों आज के वीडियो में में बात करूंगा पियानो नोटेशन में यूज होने वाले साइन और सिम्बॉल की तो कैसे उनको यूज किया जाता है और एंड में आप लोगों के लिए क्विस भी है तो वीडियो एंड तक जरूर देखेगा चलिए शुरू करते है तो इस वीडियो में हम वेस्टन नोट्स के बारे में बात करेंगे वेस्टन नोट्स में जैसे हमारे एस क्लासिकल म्यूजिक में सारे गामा पधा निसा होता है वैसे वेस्टन म्यूजिक में C, D, E, F, G, A और B यह साथ नोट्स होता है ठीक है फिर C और D इनके बीच में जो बलेक की रहती है इसको C शार्प भी बोल सकते है और D फ्लेट भी बोल सकते है ठीक है तो C शार्प को हैश के नोट से डिनोट किया जाता है और फिलेट वाले ञोता है उसको सक बीच box State genetic क्या चाथ हे शेस ऐसे डी और आरी के वरी होसे जो ब्लेक की उसे अभी शार्प या ए ऐ फिलेट बुलेंगे f ूरफ जी क्वीचए होसको आफ शार्फ या जी प्लेट बुलेंगे G और A के बीच में जो किया है उसे G शार्प या A-flat और A और B के बीच में जो किया है उसे A-sharp या B-flat बुलेंगे तो ऐसे इन 12 की से मिलकर एक ऑक्टेड बनता है ठीक है अब अगर आपको कही पर G-sharp- किसी notation में ऐसा लिखाऊ G- मतलब कि वह इस octet से नीचे वाले G- की बात कर रहे हैं और आगर आपको कहीइ परने साथ दिया हो दिहेश प्लस मतलब वह इस octet के ऊपर वाले octet की बात कर रहा है ठीक है तो प्लस मतलब इस octet के ऊपर आपर वाला और माइनस में लिखा है मतलब इस आक्टेट के नीचे वाला है ठीक यह उसके नीचे डॉट लगा है इसका मतलब है वह इस ओक्टेट से नीचे वाला एक अगर अभी तक आपने इस क्विज में मेरे आपसे पहला सवाल यह है कि एफ लेट और जी शार्फ इसमें क्या अंतर है अगर आपको अंश्थार पता है तो निचे कमेंड बॉक्स में बताई हो अगर नहीं पता है तो इस वीडियो को एक और बार देखिए मुझे लगता है आपको अंसर मिल जाएगा और मेरे दूसरा सवाल यह है कि इन दोनों साइन्स का मतलब क्या होता है जिन लोगों के पास ऐसे 77 सिंतेसाइजर है उनके सिंतेसाइजर में यह साइन जरूर होगा तो अगर आपको पता है तो नीचे कमेंड बॉक्स में बताईए और नहीं पता है तो मैं अगले वीडियो में इसका जवाब दे दूँगा धन्यवाद जय हिंद जय भरत